नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस Video में हम लोग History का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक कवर करेंगे, जिसका नाम है गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय। यहाँ पे हम लोग जो तीनों को एक ही Video में कवर कर लेंगे और यहाँ से जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिस भी वायसराय से, गवर्नर से या गवर्नर जनरल से, उन सभी को आज हम लोग कवर करेंगे और एक ही Video में। मैं उम्मीद करता हूँ, मैं आशा करता हूँ कि मैं आपको यहाँ पे जो समझाऊंगा वो एक कहानी के रूप में मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा, जिससे आपको जल्दी से याद हो जाए। वैसे तो आपको कई सारे गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय देखने को मिलते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर आप लोगों को इम्पोर्टेंट करा रहा हूँ ताकि आपको जो है जल्दी याद हो जाए और अच्छे से समझ में आए। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि किस किस समय में जो है, जैसे आपको पता होगा ना, कभी गवर्नर आता है, फिर भारत का गवर्नर जनरल बन जाता है, या फिर बंगाल का गवर्नर जनरल बन जाता है, फिर वायसराय बन जाता है। ये कब होता है और ये क्या है? देखिए पद है एक ही, देखिए नाम एक ही है, गवर्नर है, फिर इसको बदल करके जो है बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया जाता है। वैसे तो पहला बंगाल का गवर्नर ही रहता है, लेकिन इसी का नाम बदल करके फिर जो है बंगाल का गवर्नर जनरल कर दिया जाता है। फिर आगे जब चलिएगा तो आपको देखने को मिलेगा भारत का गवर्नर जनरल, फिर इसी का नाम बदल करके कर दिया जाता है भारत का वायसराय, और फिर कर दिया जाता है भारत का गवर्नर जनरल। और ये कब होती है, ध्यान से देखिए, सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक बंगाल का बंगाल का गवर्नर कहलाता है। नेक्स्ट है सत्रह सौ तिहत्तर से अठारह सौ बत्तीस ईस्वी तक बंगाल का गवर्नर जनरल कहलाता है। फिर अठारह सौ तैंतीस से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक भारत का गवर्नर जनरल कहलाता है। फिर अठारह सौ अंठावन से उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी तक भारत का वायसराय कहलाता है। फिर आगे बात करें, जब भारत आज़ाद हो जाता है तो उस समय से लेकर के और उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक भारत का गवर्नर जनरल फिर से कहलाता है। तो ये मैंने शॉर्ट समरी था, मैंने आपको बता दिया। अब जब आगे आप लोग देखेगा तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए देखते हैं कि कौन से गवर्नर के समय में कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी और उसे हम लोग किस तरह से याद कर सकते हैं। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, यानी कि पहला गवर्नर है रॉबर्ट क्लाइव। आपने रॉबर्ट क्लाइव का नाम सुना होगा, क्यों सुना होगा? इसका जो है दो रीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला पहला तो इन्होंने जो है भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की नींव डाली और इस तरह से ये भारत का पहला गवर्नर बना, सॉरी बंगाल का पहला गवर्नर बना। ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव जो है बंगाल का पहला गवर्नर था। अगर आपसे पूछा जाए कि बंगाल का पहला गवर्नर कौन था तो आपको बताना है रॉबर्ट क्लाइव। और इसका जो टाइम रहा है सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के सत्रह सौ साठ ईस्वी तक। ठीक है, इसी के शासनकाल में एक इंपॉर्टेंट युद्ध होता है, पलासी का युद्ध। और ये कब हुआ? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को। पलासी का युद्ध किसके किसके बीच होता है तो आपको ध्यान में रखना है अंग्रेजों, ठीक है, अंग्रेजों और सिराजुद्दौला। किसके बीच? अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच होता है। और आपको पता ये रहना चाहिए कि अंग्रेज के तरफ से कौन लड़ रहे थे, तो जो नेतृत्व कर रहे थे वो रॉबर्ट क्लाइव ही कर रहे थे। ठीक है, और सिराजुद्दौला कौन थे? तो ये बंगाल के नवाब थे। ठीक है, बंगाल के नवाब थे कौन? सिराजुद्दौला। ठीक है, और आपको ये पता होना चाहिए कि सिराजुद्दौला को जो दो जो इनके सेनापति थे, जो सिराजुद्दौला के दो सेनापति थे, दो जो इंपॉर्टेंट थे, जो महत्वपूर्ण सेनापति थे, एक थे मीर जाफर, दूसरा राय दुर्लभ। इन्होंने जो है अंग्रेजों का साथ दिया था और सिराजुद्दौला को धोखा दिया था, ठीक है, इतना आपको ध्यान में रखना है। और अंग्रेजों ने मीर जाफर को यह कहा था कि अगर आप हमें साथ दोगे तो आपको जो है बंगाल का नवाब बना देंगे, तो इसलिए जो है मीर जाफर ने जो है सिराजुद्दौला को धोखा दिया। इस तरह से कहा जाए तो मीर जाफर और राय दुर्लभ जो है सिराजुद्दौला का साथ ही नहीं दिया। इस तरह से सिराजुद्दौला जो है प्लासी के युद्ध में हार गए थे, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें यहाँ पे, नेक्स्ट है बंगाल का गवर्नर जो है अगला है हेनरी वेंसी टॉट। ये जो है इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसके समय में बक्सर का युद्ध हुआ था। आपको याद रखना है कि मीर जाफर जो ऊपर में वादा किया गया था अंग्रेजों के द्वारा कि मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया जाएगा, तो ये मीर जाफर ही बंगाल का नवाब बनते हैं किसके शासनकाल में, तो हेनरी वेंसी टॉट के शासनकाल में, ठीक है। बात कर लें यहाँ पे बक्सर का युद्ध हुआ था जो कि कब हुआ था, 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ ईस्वी को बक्सर का युद्ध हुआ था। ध्यान ये रखना है कि बक्सर का युद्ध हुआ किसके बीच था, हुआ था फिर से अंग्रेज के बीच हुआ था और दूसरा था मीर कासिम। कौन था, मीर कासिम, ध्यान रखना है, मीर जाफर नहीं मीर कासिम, ठीक है, मीर कासिम के बीच हुआ था। आश्चर्यजनक बात यह है फ्रेंड्स कि मीर जाफर जो सॉरी मीर कासिम जो थे इसके तरफ से तीन सेनाएं थे। कौन कौन सा, एक तो याद रखना आपको बंगाल का नवाब मीर कासिम, ये तो स्वयं हो गए। दूसरा था अवध का नवाब शुजाउद्दौला, कौन था, शुजाउद्दौला, कहाँ का नवाब, अवध का नवाब। और तीसरा जो था फ्रेंड्स वो था मुगल बादशाह, कौन था, शाह आलम द्वितीय। इन तीनों ने मिलकर के जो है अंग्रेजों का सामना किया था, ठीक है, फिर भी अंग्रेज इसमें जीत गए थे और ये तीनों हार गए थे। वैसे तो मीर कासिम का ये दोनों मिलकर के साथ दिए थे, लेकिन फिर भी अंग्रेजों से हार गए थे, ठीक है, इतना आपको ध्यान रखना है। देखिए फिर से जो है रॉबर्ट क्लाइव आते हैं, ठीक है, बीच में फिर से रॉबर्ट क्लाइव आते हैं और रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा जो इस बार जो है बंगाल में द्वैध शासन जो है प्रारंभ किया जाता है। किसके द्वारा, आपको अगर पूछा जाए कि बंगाल में द्वैध शासन प्रारंभ करने वाला गवर्नर कौन था, तब आपको बताना है रॉबर्ट क्लाइव था। अच्छा, ये द्वैध शासन क्या होता है, आपके मन में सवाल आता होगा, तो चलिए मैं आपको ये बताता हूँ कि द्वैध शासन जो है एक तरह से एक ऐसी प्रणाली थी फ्रेंड्स जिसमें जो बंगाल का जो नवाब होता था ना, वो प्रशासन संबंधी कार्य को देखते थे। प्रशासन संबंधी कार्य कौन देखते थे, बंगाल का नवाब देखते थे। लेकिन जो जो भूराजस्व जैसा जो, जो कि भूराजस्व जिसमें पैसा हो, जिससे आमदनी हो फ्रेंड्स, तो भूराजस्व और सैनिक संरक्षण के लिए ये सभी जो है ईस्ट इंडिया कंपनी देखते थे, ठीक है, यानी कि गवर्नर देखते थे, ठीक है, इतना आपको ध्यान में रखना है। यही था द्वैध शासन, यानी दो तरह का शासन। प्रशासन संबंधी शासन कौन देखता था, तो बंगाल का नवाब, और भूराजस्व, ये ये भूराजस्व से संबंधित जितने भी काम होते थे वो वहाँ के ईस्ट इंडिया कंपनी देखते थे। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अभी तक जितना भी शासन हो रहा है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा ही हो रहा है, ठीक है, किसके द्वारा, ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। वो ब्रिटेन के जो, जो ब्रिटेन से एक तरह से बोला जाए, जो ब्रिटेन से संपूर्ण जो एक तरह से शासन हो वो नहीं हो रहा फ्रेंड्स, बल्कि व्यापारियों के द्वारा ही शासन किया जा रहा है एक तरह से, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें यहाँ पे, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है वो है बंगाल का गवर्नर जनरल। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि बंगाल का गवर्नर जनरल कैसे बना। देखिए अगर आपसे पूछा जाए बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था, तब आपको बताना है वारेन हेस्टिंग्स। ध्यान में रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए बंगाल का प्रथम गवर्नर तब तो आपको बताना है रॉबर्ट क्लाइव, लेकिन बंगाल का अंतिम गवर्नर पूछा जाए तब आपको बताना है वारेन हेस्टिंग्स। और ये जो है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना। देखिए गवर्नर से बन गया आप यहाँ पे गवर्नर जनरल, इसलिए जो है वारेन हेस्टिंग्स जो है ये बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना। और ये कब से कब तक, सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी ईस्वी तक, ठीक है। और बात कर ले इन्होंने जो है द्वैध शासन का अंत कर दिया। देखिए रॉबर्ट क्लाइव ने द्वैध शासन को शुरू किया था, लेकिन द्वैध शासन का अंत किसने किया, वारेन हेस्टिंग्स ने, ठीक है। और इसी के समय में रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर आया था। देखिए रेगुलेटिंग एक्ट जो सत्रह सौ तिहत्तर आया था फ्रेंड्स, इसके इसके तहत क्या होने लगा कि बंगाल का जो प्रथम गवर्नर जनरल, सबसे पहले तो देखिए सत्रह सौ तिहत्तर के कारण ही जो है बंगाल का गवर्नर अब क्या कहलाने लगा, बंगाल का गवर्नर जनरल कहलाने लगा। सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था। दूसरा काम क्या हुआ, इसी के समय जो है ये यहाँ पे क्या कहते हैं वो कलकत्ता में जो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई, कब, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी को। याद रखिएगा सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी को कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। और इस तरह से जो पहली न्यायाधीश बनी थी वो बनी थी एजिला इम्पे। कौन बनी थी, एजिला इम्पे, ठीक है। आपको ध्यान में रखना है किसके शासनकाल में, वारेन हेस्टिंग्स के शासनकाल में ही वो ये हुआ था। कौन सी, तो कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे पिट्स इंडिया एक्ट आया था सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, ठीक है। वैसे तो सत्रह सौ तिहत्तर कहीं कहीं पे आपको देखने को मिलता है, लेकिन सत्रह सौ चौरासी भी आपको देखने को मिलेगा। देखिए होता क्या है कि पिट्स इंडिया एक्ट जो आता है इसके तहत जो है, जो कि सत्रह सौ सॉरी सत्रह सौ तिहत्तर में जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था फ्रेंड्स, उसकी कमी को दूर करने के लिए ही अंग्रेजों द्वारा जो है ये लाया गया था पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है। और खासकर ये पिट्स इंडिया एक्ट जो था ये अंग्रेजों के हितों के लिए था, ठीक है। नेक्स्ट बात करें रोहिल्ला का युद्ध, ये सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। अगला बात कर ले सत्रह सौ पचहत्तर से बिरासी तक जो है प्रथम मराठा युद्ध हुआ, और जब ये ये युद्ध समाप्त हुआ तो किसकी संधि हुई, तो सालबाई की संधि हुई। ध्यान रखना है सालबाई की संधि जो है ये अंग्रेजों और मराठों के बीच हुआ था सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट है दूसरा जो मैसूर युद्ध हुआ था फ्रेंड्स वो सत्रह सौ अस्सी से चौरासी ईस्वी तक हुआ था। और आगे बात कर ले इसी के शासन काल में भारत का पहला समाचार पत्र जो है ये रिलीज हुआ था द बंगाल गजट। क्या है, द बंगाल गजट का प्रकाशन किसने किया था, तो जेम्स अगस्टन हिक्की ने। किसके शासनकाल में, तो वारेन हेस्टिंग्स के शासनकाल में, ठीक है। और एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना इसी के शासनकाल में हुई थी, ठीक है।
नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट है कॉर्नवालिस। क्या है? कॉर्नवालिस। तो बंगाल का जो गवर्नर जनरल है वो है कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस। और इसके समय में जो इंपॉर्टेंट है वो है तीसरा मैसूर युद्ध। और जब तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ, आंग्ल मतलब होता है फ्रेंड्स अंग्रेज, ठीक है, आंग्ल मतलब अंग्रेज। तो तीसरा जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ वो 1790 से बिरानवे ईस्वी तक हुआ। और जब ये युद्ध की समाप्ति हुई तो किसकी संधि हो हुई? तो श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई और ये सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में हुई। किसके किसके बीच? मैसूर और जो अंग्रेज थे उनके बीच हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, बंगाल का अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई और किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में। अगर आपसे ये पूछा जाए कि बंगाल में जो है अस्थायी बंदोबस्त की जो शुरुआत हुई थी वो किसके शासनकाल में हुई थी, तब उस समय जो गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। और आपको ये पता होना चाहिए कि जो है अस्थायी बंदोबस्त आखिर क्या था। देखिए, अस्थायी बंदोबस्त जो है बंगाल, बिहार और उड़ीसा में जो है भूमि कर योजना लागू की गई थी। एक तरह से ये जो है अस्थायी बंदोबस्त भूमि कर था, ठीक है। और कहाँ कहाँ लागू हुआ? बंगाल में, बिहार और उड़ीसा, ये तीन जगह में जो है अस्थायी बंदोबस्त लागू हुई। अच्छा, ये अस्थायी बंदोबस्त है क्या? तो आपको ये याद रखना है कि अस्थायी बंदोबस्त के तहत जो है जमींदार जो है किसको, जमींदार जो है किसको, तो कंपनी को, जो वहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी थे, यानी एक तरह से बोल दे गवर्नर को 90% दिया दिया जाता था कर, जिसको बोलते हैं टैक्स, और 10% जो है खुद के पास रखा जाता था। और सीधे शब्दों में समझा जाए फ्रेंड्स, अगर आप 100 रुपया अगर आप लाते हो, उसमें से आपको जो 90 रुपया आपको किसको देना पड़ेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी को देना पड़ेगा, जो वहाँ के गवर्नर जनरल होते थे, और 10 रुपया खुद अपने पास रखना होता था, ठीक है। तो ये आपको समझ, ये आपको समझना है। नेक्स्ट बात करना, नेक्स्ट है पॉइंट, भारत में नागरिक सेवा एवं पुलिस का जो जनक है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट है लॉर्ड वेलेजली, जो कि इसका पीरियड रहा है सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक, और इसके, इसमें, इसके शासनकाल में सहायक संधि की प्रणाली का आरंभ हुआ है। किसका? सहायक संधि की प्रणाली का आरंभ हुआ, और ये कब हुआ है? सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में, ठीक है। और इसी के समय में चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध भी हुआ था। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ निन्यानवे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। दूसरा मराठा युद्ध कब हुआ? आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 1805, और इसी के समय में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई थी। चलिए मैं आपको ये बताता हूँ कि सहायक संधि क्या थी। देखिए सहायक संधि, अच्छा अच्छा आपको ये याद रखना है सबसे पहले कि सबसे पहले जो है हैदराबाद ने सहायक संधि को ये अपनाया था, ठीक है, या तो स्वीकार किया था। सहायक संधि क्या था फ्रेंड्स? इस प्रणाली का उद्देश्य यह था कि ब्रिटिश राज का जो विस्तार करना, सीधी सी बात है। सहायक संधि का उद्देश्य क्या था कि ब्रिटिश साम्राज्य को जो है विस्तार करना, अलग अलग राज्यों से ये जो है संधि करके वो ब्रिटिश जो है वो अपना साम्राज्य को बढ़ाते थे, ठीक है। वो जो है संरक्षण का हवाला देते थे अंग्रेज कि आपको जो है सुरक्षा करेंगे, आपको ये करेंगे, आपको सहायता करेंगे, आप जो है मेरे साथ मिल जाओ, ठीक है। एक तरह से सहायक संधि थी एक तरह से ये, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें, नेक्स्ट है आपके सामने वह है बंगाल का गवर्नर जनरल, तो वो कौन सा है, ये है आपका लॉर्ड हेस्टिंग्स, ठीक है। और इसके समय में जो काम हुआ है, एक तो एंग्लो इंडियन, याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एंग्लो सॉरी एंग्लो नेपाल युद्ध जो है ये 1814 से 16 ईस्वी तक चला था। और ये सुगौली की संधि, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसका, सुगौली की संधि, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। सुगौली की संधि 1816 ईस्वी में हुआ था, किसके किसके बीच, अंग्रेज और नेपाल के बीच में। बात कर लें किसके शासनकाल में, तो लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में सुगौली की संधि 1816 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट बात करें तीसरा मराठा युद्ध जो है 1717 से सॉरी 1817 से 19 तक, और मराठा का इस तरह से जब पूर्ण रूप से अंत हो गया इसी तीसरी मराठा युद्ध में, ठीक है। और रैयतवारी प्रणाली की स्थापना भी सबसे पहले मद्रास में हुई थी, ठीक है, 1820 ईस्वी में। रैयतवारी व्यवस्था ये क्या था फ्रेंड्स, रैयतवारी व्यवस्था एक तरह से आपको ये बता दूं फ्रेंड्स, पहले आपने नाम सुना होगा जमींदार का, किसने, किसका, जमींदार का और किसान का, ठीक है, जमींदार किसान, और इधर मान के चलिए ईस्ट इंडिया कंपनी है, ठीक है। पहले क्या होता था कि जमींदार जो है किसान से टैक्स को वसूल करके जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को दिया करते थे। ऐसे में क्या होता था, जमींदार जो एक तरह से बिचौलिए का, दलाल का काम कर लेते थे, ठीक है। अब रैयतवारी प्रणाली की स्थापना करके क्या हुआ कि जमींदार के पद को समाप्त कर दिया गया। अब सीधा जो है किसान जो है ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर बोले तो गवर्नर जनरल को ये टैक्स देने लगे थे। इस तरह से जो धोखाधड़ी था या दलालीपन था वो खत्म हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है प्रेस पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर दिया किसने, लॉर्ड हेस्टिंग्स ने ही जो प्रेस पर प्रतिबंध लगाया गया था उससे जो है ये खत्म कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें, नेक्स्ट है आपके सामने। अब देखिए अब है बंगाल का और भारत का गवर्नर जनरल। देखिए बीच में जो है पहले तो शुरू में जो है बंगाल का गवर्नर जनरल आता है, लेकिन बीच में भारत का गवर्नर जनरल इसी के समय में हो जाता है। कैसे, मैं सबसे पहले पॉइंट को बता देता हूँ। और सबसे पहला यहाँ पे है लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ध्यान में ये रखना है कि ये भारत का जो है पहला गवर्नर जनरल बनता है। भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन बनता है, लॉर्ड विलियम बेंटिक। और बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन बनता है, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ही। दो पॉइंट है याद रखिएगा, बंगाल का अंतिम governor general Lord William Bentinck और भारत का पहला governor general Lord William Bentinck, ठीक है। इसके समय में जो है सती प्रथा का उन्मूलन अर्थात रोक हो जाता है, बंद हो जाता है और ये अठारह सौ उनतीस में काम होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें 1833 ईस्वी में चार्टर एक्ट आता है। इसी के कारण 1833 में जो चार्टर एक्ट आता है इसी के कारण जो है इस पद को अब हटा करके, बंगाल का पद को हटा करके अब भारत का गवर्नर जनरल कहलाने लगा, ठीक है, इस पद को हटा करके। और इस तरह से भारत का पहला गवर्नर जनरल बना लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। इसी के शासनकाल में मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजी शिक्षा को हिंदी का सॉरी अंग्रेजी का शिक्षा का माध्यम बनाया था। नेक्स्ट है शिशु इस, इस, इसने शिशु बालिका की हत्या पर प्रतिबंध भी लगा दिया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। नेक्स्ट जो आपके सामने है वो है भारत का अगला गवर्नर जनरल, वो है चार्ल्स मेटकॉफ। और इसके शासनकाल में भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता इसको कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा नोट करके। भारतीय प्रेस का जो मुक्तिदाता है वो कौन है, चार्ल्स मेटकॉफ। और इसको जो, इसका जो जन्म हुआ था फ्रेंड्स ये भारत में कोलकाता में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपके सामने, नेक्स्ट जो गवर्नर जनरल है वो है लॉर्ड ऑकलैंड। और इसके समय पहला जो अफगान युद्ध हुआ था याद रखिएगा अठारह सौ अड़तीस से बयालीस ईस्वी तक, और ग्रैंड ट्रंक रोड जो है इसकी मरम्मत करवाई थी लॉर्ड ऑकलैंड ने, ठीक है।
नेक्स्ट आपके सामने लॉर्ड एलिनबरो। देखिए मैंने जो जहाँ भी थोड़ा सा भी इंपॉर्टेंट लगता है मैं उस गवर्नर जनरल को ऐड कर लिया है, ठीक है। देखिए लॉर्ड एलिनबरो, इसके समय में दास प्रथा का अंत हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा दास प्रथा का अंत किसके समय में हुआ, लॉर्ड एलिनबरो के समय में। और आपको ध्यान ये रखना है कि रविवार को जो छुट्टी मनाते हैं, जो उसकी शुरुआत हुई थी वो अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में किसके शासनकाल में हुई थी, लॉर्ड एलिनबरो के शासनकाल में। ध्यान रखना है रविवार को छुट्टी मनाने की शुरुआत कब हुई, अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में, किसके शासनकाल से, तो लॉर्ड एलिनबरो के शासनकाल से। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है लॉर्ड हार्डिंग प्रथम, और इसके जो शासनकाल में पहला आंग्ल सिख युद्ध हुआ था पैंतालीस से छियालीस, अठारह सौ पैंतालीस से छियालीस ईस्वी, और इस लाहौर की संधि होती है अठारह सौ छियालीस ईस्वी में। नेक्स्ट है कन्या भ्रूण हत्या का जो उन्मूलन यानी कि रोक था, जैसे सामाजिक सुधार जो है ये लॉर्ड हार्डिंग प्रथम के शासनकाल में ही हुआ था। नेक्स्ट है लॉर्ड डलहौजी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग स्टार लगा लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। सबसे पहला पूछा जाएगा आपसे, दूसरा आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था, तो अठारह सौ अड़तालीस से उनचास के बीच हुआ था और ये लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ही हुआ था। आपने नाम सुना होगा कोहिनूर हीरा का, तो कोहिनूर हीरा जो है इसी के समय में कोहिनूर हीरा का जो है वो महारानी विक्टोरिया को भेज दिया गया था, ठीक है, भेज दिया गया था यहाँ से। और अगला जो है भारत में रेलवे का जनक, इसी को कहा जाता है लॉर्ड डलहौजी के कारण ही भारत में रेल आया था। इस तरह से रेलवे का जो जनक है वो लॉर्ड डलहौजी ही कराते हैं भारत में, ठीक है। और ये कब चलाई गई थी, तो अठारह सौ तिरपन में, कहाँ से कहाँ तक, बम्बई से थाने तक जो है ये चलाई गई थी और इसको जोड़ने वाली पहली रेल लाइन बिछाई गई थी लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। आपने विधवा पुनर्विवाह का नाम सुना होगा, उसका अधिनियम जो लाया था इन्होंने ही लाया था और ये ईश्वर चंद्र विद्यासागर के सहयोग से लाया था, ठीक है। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में आया और इसको जो है राज, राज अपहरण की नीति, अगर आपको पूछा जाए कि राज अपहरण की नीति, ठीक है, या हड़प की नीति का जो है प्रतिपादन किसने किया था, सिद्धांत किसने दिया था, तब आपको बताना है लॉर्ड डलहौजी का नाम, ठीक है। नेक्स्ट है आपके सामने, अब देखिए अब यहाँ से फिर इंपॉर्टेंट जो है चेंज होता है। पहले तो भारत का गवर्नर जनरल होता है और वायसराय, इस तरह से मैंने क्यों लिखा है, ये दो तरह का क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि यहाँ से दो तरह के क्वेश्चन आएंगे। क्या आएगा, पूछा जाएगा भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, तब आपको बताना लॉर्ड कैनिंग। भारत का प्रथम वायसराय कौन था, तब आपको बताना लॉर्ड कैनिंग। ये दो तरह का क्वेश्चन है, ठीक है। अंतिम यहाँ से पूछा जाएगा और प्रथम यहाँ से पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए वर्ष अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो हुआ था वो इसी के शासनकाल में, लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में हुआ था। इसको जो है भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम भी कहा जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो सॉरी अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई थी अठारह सौ सत्तावन में ही और लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में। अगला है ईस्ट इंडिया कंपनी का उन्मूलन। देखिए उन्मूलन मतलब होता है खत्म, रोक, ठीक है, इंड। देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी का अब यहाँ पे इंड होता है, मैंने आपको बताया ना, अभी तक आप जितना भी पढ़ रहे थे वो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा शासन किया जा रहा था, लेकिन अब जो है यहाँ पे जो ब्रिटिश जो है, जो जो मेन ब्रिटिश है, वो ब्रिटिश क्राउन का यहाँ पे प्रत्यक्ष रूप से जो है नियंत्रण हो जाएगा भारत पर, ठीक है। और भारत सरकार अधिनियम आता है अठारह सौ अंठावन ईस्वी का, और इस तरह से जो है ब्रिटिश क्राउन का प्रत्यक्ष रूप से भारत पर नियंत्रण हो जाता है। इससे पहले जो आपने देखा जितना भी गवर्नर गवर्नर जनरल का नाम, वो सिर्फ जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा शासित हुआ करता, यानी कि हो रहा था, ठीक है। अगला है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और भारत का पहला वायसराय बना। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग बना और भारत का पहला वायसराय भी लॉर्ड कैनिंग ही बना। इसने जो है विधवा पुनर्विवाह का अधिनियम लागू किया, वो जो है लाए थे विधवा पुनर्विवाह जो है डलहौजी लाए थे, लेकिन लागू जो है इन्होंने ही किया, ठीक है, किसने, लॉर्ड कैनिंग ने। नेक्स्ट है राज विलय की नीति समाप्त कर दिया, किसने, वो राज लॉर्ड कैनिंग ने, ठीक है। नेक्स्ट है लॉर्ड मेयो, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। लॉर्ड मेयो के समय में ही जो है भारत में पहली बार जनगणना हुई थी। भारत में पहली बार जनगणना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और किसके समय में, लॉर्ड मेयो के समय में, इसलिए मैंने इसको ले लिया है। अगला है भारत का viceroy Lord Lytton. Lord Lytton के समय वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित हुआ था। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित हुआ था। आपको पता होगा कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट क्या है, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के तहत ही फ्रेंड्स भारतीयों को समाचार पत्रों पर जो कठोर प्रतिबंध था वो लगा दिया गया था। भारतीय जो समाचार पत्र होते थे फ्रेंड्स, उसमें जो है कठोर प्रतिबंध लगा दिया था। अगर किसी भी अखबार में आपत्तिजनक चीज़ें छपती है तो सरकार उसकी प्रिंटिंग प्रेस के सहित जो है संपत्ति को भी जब्त कर लेगी। ये था वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट। और किसके शासनकाल में पारित हुआ? लॉर्ड लिटन की शासनकाल में। अब देखिए लिटन हो गया, अब आता है रिपन, लॉर्ड रिपन। तो रिपन के शासनकाल में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो था उसको समाप्त कर दिया गया, इसको समाप्त कर दिया, हटा दिया गया, ठीक है। अगला है पहला कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी में लागू हुआ। अधि नियमित रूप से जनगणना शुरू हुआ अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में पहला जो है शासन चालू हुआ था, ठीक है, सॉरी जनगणना चालू हुआ था, ठीक है। और बात करें यहाँ पे, मैंने आपको देखे आपने जो सत्रह सौ सॉरी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में देखा था लॉर्ड मेयो के शासनकाल में जो जनगणना हुई थी वो अनियमित थी, लेकिन अब जो नियमित रूप से अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में ही जनगणना स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और प्रत्येक दस साल के अंतराल में जो है जनगणना होती है। आपको पता होगा दो हज़ार इक्कीस में जो है अब जनगणना होगी, यानी कि इस बार होगी दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। देखिए बात कर ले यहाँ पे अठारह सौ इक्यासी की, तो यहाँ पे आपको याद हो गया ना कि नियमित रूप से जो है अब जनगणना कब से स्टार्ट हो गई थी, अठारह सौ इक्यासी से। इल्बर्ट बिल इसी के शासनकाल में पारित होती है। और शिक्षा हंटर आयोग ये अठारह सौ बिरासी ईस्वी में पारित होती है। स्थानीय स्वशासन का जनक या शुरुआत जो है इसी की लॉर्ड रिपन के शासनकाल में ही होती है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं पॉइंट नेक्स्ट आपके सामने लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन जो है इसके शासनकाल में क्या हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। कब? 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है और बंबई में होती है। और किसने की थी? तो ए ओ ह्यूम ने की थी। यहाँ से आपको एक दो क्वेश्चन मैं मौखिक बता देता हूँ फ्रेंड्स। देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तब आपको क्या बताना है, तब आपको बताना है बनर्जी का, ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी का नाम बताना है, ठीक है। लेकिन आपसे ये पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थे, तब आपको बताना एनी बेसेंट। कौन थे? एनी बेसेंट। अगर सेकेंड बात आपसे पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम भारतीय महिला कौन थे, भारतीय, तब आपको बताना है सरोजिनी नायडू। इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट जो बात करें, नेक्स्ट है वायसराय, वो है लॉर्ड कर्जन, और इसके समय में पुलिस आयोग की नियुक्ति ये जो है 1902 में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति 1902 में ही। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम आया था 1904 में, इसके शासनकाल में ही। लेकिन इंपॉर्टेंट है ये बंगाल का विभाजन 1905 ईस्वी में हुआ था बंगाल का विभाजन, और किसके शासनकाल में? लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने देखिए, इससे संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ना फ्रेंड्स, वो मैं लाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। अभी आप लोग देख लीजिए सिर्फ। अगला है भारत का वायसराय, जो कि लॉर्ड मिंटो सेकेंड है, और ये स्वदेशी आंदोलन इसी के शासनकाल में हुआ था। देखिए मैं आपको बता दूं, जो आपने देखा बंगाल विभाजन जो कि 1905 में हुआ था, उसी के विरोध में जो है ये शासन जो है स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट किया गया था, और ये लॉर्ड मिंटो सेकेंड के शासनकाल में हुआ। दूसरा सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन वो उन्नीस सौ चार ईस्वी में हुआ था। कांग्रेस का विभाजन जो है उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ, कब? सूरत अधिवेशन में, ठीक है। नेक्स्ट है मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह में ईस्वी में हुई थी, ठीक है। उन्नीस सौ छह ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, किसके शासनकाल में? लॉर्ड मिंटो द्वितीय के शासनकाल में, ठीक है। और मार्ले मिंटो सुधार भी आया था उन्नीस सौ नौ ईस्वी में, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपके सामने लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, क्या है? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, और इसके समय में जो है जो ब्रिटेन के राजा थे जॉर्ज पंचम, वो भारत आए थे, और दिल्ली में जो है भव्य दरबार का आयोजन किया गया था। और जो दिल्ली जो बंगाल के विभाजन रद्द किया गया था फ्रेंड्स, वो उन्नीस सौ ग्यारह में बंगाल विभाजन को रद्द किया गया था। लेकिन आपके ध्यान में रखना, जो जॉर्ज पंचम आए थे उन्होंने एक प्रमुख घोषणा की थी, क्या? कलकत्ता को जो है दिल्ली यानी कलकत्ता से दिल्ली राजधानी हस्तांतरित हस्तांतरित किए थे। और इस तरह से कलकत्ता से दिल्ली जो है उन्नीस सौ बारह ईस्वी में जो है राजधानी बनी थी दिल्ली। भारत की राजधानी कब बनी थी दिल्ली? उन्नीस सौ बारह में। हाँ, जब घोषणा हुई थी कब? उन्नीस सौ ग्यारह में, ठीक है। हिंदू महासभा की स्थापना उन्नीस सौ पंद्रह में इसी के शासनकाल में होती है। नेक्स्ट है लॉर्ड चेम्सफोर्ड, और ये लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में देखिए इंपॉर्टेंट वर्क होता है। इसमें क्या होता है? लखनऊ की संधि होती है, चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में होता है, रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में आता है, इसी कारण जो जलियांवाला हत्याकांड भी हो जाता है उन्नीस सौ उन्नीस में, और असहयोग आंदोलन जो, जो होता है फ्रेंड्स और खिलाफत आंदोलन, इसके, इसके कारण ही जो है उन्नीस सौ बीस में, सॉरी इसी के शासनकाल में उन्नीस सौ बीस में स्टार्ट होता है, ठीक है। याद रखिए, इतना आपको मैंने बता दे, मैंने लिख रखा है आपके लिए, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है लॉर्ड रीडिंग, क्या है? लॉर्ड रीडिंग। लॉर्ड रीडिंग के शासनकाल में इंपॉर्टेंट है कौन कौन सा? एक है मोपला विद्रोह जो कि केरल में हुआ था उन्नीस सौ इक्कीस में। प्रिंस ऑफ वेल्स भारत की यात्रा उन्नीस सौ नवंबर उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था। नेक्स्ट है भारत में उन्नीस सौ बाईस ईस्वी से इलाहाबाद में सिविल सेवा परीक्षा की शुरुआत हुई थी। सिविल सेवा की परीक्षा की जो शुरुआत हुई पहली बार वो इलाहाबाद में हुई थी उन्नीस सौ बाईस में भारत में, और किसके शासनकाल में? लॉर्ड रीडिंग के शासनकाल में। चौरी चौरा की घटना हुई थी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में, इसी के कारण जो है असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था उन्नीस सौ बाईस में ही। चौरी चौरा कांड हुआ और इसी कारण असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया। स्टार्ट हुआ था असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस में, लेकिन वापस लिया उन्नीस सौ बाईस में।
स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 ईस्वी में होती है। काकोरी कांड डकैती जो होती है, ट्रेन डकैती, वो 1925 में होती है। किसके शासनकाल में ये सभी घटनाएं? तो लॉर्ड रीडिंग के शासनकाल में, ठीक है। अगला है लॉर्ड इरविन, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। लॉर्ड इरविन साइमन कमीशन की जो भारत यात्रा होती है 1928 में होती है और नेहरू रिपोर्ट जो सौंपी जाती है, सॉरी नेहरू रिपोर्ट जो आता है वो 1928 में आता है। दीपावली की घोषणा जो होती है वो उन्नीस सौ उनतीस में होती है। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जो होता है, जो कि जिसमें पूर्ण स्वराज का संकल्प लिया जाता है, वो उन्नीस सौ उनतीस में ही होता है, ध्यान में रखिएगा। पूर्ण स्वराज की मांग जो है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में ही कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किया गया था। अगला है डांडी मार्च और सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये दोनों जो है इंपॉर्टेंट है उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। देखिए डांडी मार्च या नमक सत-, जो सत्याग्रह होता है वो नमक कानून को तोड़ करके ठीक जिस दिन नमक कानून को तोड़ते हैं ठीक उसी, उसी दिन जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है। नमक कानून को तोड़ा जाता है और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है उन्नीस सौ तीस ईस्वी में, ठीक है। पहला गोलमेज सम्मेलन जो है इसी के शासनकाल में होता है, लॉर्ड इरविन के शासनकाल में उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। टोटल तीन गोलमेज सम्मेलन हुआ है, उन्नीस सौ तीस में, इकतीस में और बत्तीस में, और ये तीनों जो है लंदन में हुआ है, ठीक है। गांधी इरविन पैक्ट जो है उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें, नेक्स्ट है लॉर्ड वेलिंगटन। लॉर्ड वेलिंगटन के समय में दूसरा और तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ है उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ बत्तीस में, और ये सभी गोलमेज सम्मेलन लंदन में हुआ है। आपको अगर पूछा जाए कि इन तीनों सम्मेलन में भारत की तरफ से भाग लेने वाले नेता का नाम क्या था, तो आपको बताना डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और गांधी जी किस जो है गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे, तब आपको बताना है दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था उसमें गांधी जी ने केवल भाग लिए थे, ठीक है। पूना पैक्ट जो है उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। कब? पूना पैक्ट जो है उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था और ये लॉर्ड वेलिंगटन के समय में हुआ था। अब भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस भी आया था फ्रेंड्स, और ये लॉर्ड वेलिंगटन के समय में ही आया था। अगर आपसे पूछा जाए कि गांधी जी है कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे, तो आपको बताना है केवल एक ही बार बने हैं, वो भी उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में, और कब? तो बेलगांव अधिवेशन में बने थे, ठीक है। और गांधी जी जो है केवल एक ही बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट आपके सामने लॉर्ड लिन, लिनलिथगो, और ये छत्तीस से चौवालीस तक रहते हैं भारत के वायसराय। और इसके समय में द्वितीय विश्व युद्ध का जो है स्टार्ट होता है उन्नीस सौ उनचालीस से जो है शुरू होता है। और बाद में जो है कांग्रेस के मंत्रियों ने इस्तीफा दे, दे, दे देते हैं, क्योंकि बिना पूछे जो है इनसे जो है भारत के जो है सेना उसमें लेके जाया जाता है बिना भारत की परमिशन से, ठीक है। आगे यहाँ पे भारत फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन जो कि उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में होता है, इन्हीं के समय में होता है। दूसरा है मुस्लिम लीग का लाहौर संकल्प, जो कि मुसलमानों के लिए जो है एक अलग राज्य की मांग की जाती है उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में, किसके शासनकाल में? लॉर्ड लिनलिथगो के शासनकाल में। क्रिप्स मिशन जो है उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में आता है। फिर है भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव का प्रारंभ कब हुआ था? तो देखिए प्रस्ताव जो हुआ था वो आठ में आठ अगस्त को हुआ था, लेकिन प्रारंभ अगर पूछा जाए तो नौ अगस्त को हुआ था, ठीक है, इसे याद रखें नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को। नेक्स्ट बात करें, लॉर्ड वेवेल इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। लॉर्ड वेवेल के शासनकाल में जो सी राजगोपालाचारी थे, इन्हीं का जो सी आर फॉर्मूला आया था उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में। नेक्स्ट है वेवेल योजना और शिमला सम्मेलन। शिमला सम्मेलन याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, शिमला सम्मेलन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका ईस्वी पूछा जाता है कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में, ध्यान रखिएगा। कैबिनेट मिशन जो है कब आया था, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा उन्नीस सौ छियालीस में, किसके शासन में, तो लॉर्ड वेवेल के शासनकाल में। क्लीमेंट एटली जो भारत की, भारत को यानी कि क्लीमेंट एटली द्वारा जो है भारत में ब्रिटिश शासन की समाप्ति की जो घोषणा होती है इन्हीं के शासनकाल में, लॉर्ड वेवेल के शासनकाल में, और क्लीमेंट एटली ही घोषणा करते हैं भारत की आज़ादी का उन्नीस सौ सैंतालीस का। देखिए जब अब आता है लास्ट आपके सामने लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन जो है, जो कि मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को ये भारत का वायसराय बनते हैं और उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी तक चलते हैं। आपको याद रखना है कि रेड क्लिफ जो है आयोग इन्हीं के शासनकाल में उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था और भारत को जो स्वतंत्रता के प्राप्ति मिली है इसी के लॉर्ड मेटन, लॉर्ड माउंट, लॉर्ड माउंटबेटन योजना के तहत ही मिलती है और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हो जाते हैं। इस तरह से लॉर्ड माउंटबेटन जो है भारत के अंतिम वायसराय कहलाते हैं। याद रखिएगा भारत के अंतिम वायसराय कौन थे, लॉर्ड माउंटबेटन। और आगे आपको याद रखना है भारत की तरफ से जो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल जो थे वो सी राजगोपालाचारी थे। इस तरह से जो है उन्नीस सौ पचास ईस्वी में अस्थायी रूप से यह पद जो कि गवर्नर जनरल है इसको समाप्त कर दिया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से मैंने आपको गवर्नर, गवर्नर जनरल और भारत के वायसराय से संबंधित सभी जो इंपॉर्टेंट फैक्ट थे वो मैंने आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ जब आप दो तीन बार इस वीडियो को देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, ये मैं मानता हूँ कि एक बार में याद नहीं हुआ होगा सभी, लेकिन बार बार जब आप रिवीजन करेंगे तो याद हो जाएगा। ठीक है, लेकिन ये सभी इंपॉर्टेंट थे इसलिए मैंने एक ही लाइन में फॉर्म में आपको कन्वर्ट करके आपको दे दिया। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। फ्रेंड्स अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैंने आपके लिए बहुत ही मेहनत किया इस टाइप से आपको क्वेश्चंस को ऐड करने के लिए। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।